अगस्त 1947 मदरास प्रेसिडेंसी तमिरनाड विशिष्ट लोगों का एक समों अपने जीवन काल की एक एतिहासिक यात्रा की तैयारी कर रहा था उन्हें एक माद्व पूर्ण कार्य संपन्न करने के लिए आमंत्रत किया गया था एक शासक से दूसरे शासक को सत्ता हस्तांतरन की प्रक्रिया को विदी विधान के साथ पूर्ण करने का कार्य सौपा गया था किस दिशा में कूच कर रहे थे ये लोग? दिल्ली भारत अपनी स्वतनत्रता के समीप था ब्रिटिश आसन से मुक्ति की बेला थी स्वराज के लिए संगर्ष में हजारों गिरफतार हुए और मारे गए और तशको बाद राष्ट्र अपनी लक्ष के समीप था वो लक्ष था, स्वाधीन था, स्वतनत्रता अबंतिम वाइसरोई लॉड माउंट बैटन को एक मत्वपूर्ण कार्य करना था भारतियों को उनका स्वराज्य सौपने का कार्य परंतु उनके सामने एक सवाल था स्वराज्य को किस प्रकार सौपा जाए ऐसे में हाथ मिलाने की रस्म शायद ही काम आए तो इस गौरो शाली शन के प्रतीक के रूप में कौन सी रस्म अपनाई जाए उन्होंने पंडित जवाहरलार नहरू के सामने अपना ये सवाल रखा ये एक उचित सवाल था जिसके बारे में विचार विमर्ष की आवशक्ता थी नहरू जी ने ये प्रश्न जाने माने स्वतन्तता सैनाणी श्री सी राजकोपलाचारी के सामने रखा जिने राजाजी के नाम से जाना जाता था वे तमिलनाड से थे नहरू राजाजी की विद्वता और भारतिय परमपराओं असब्भ्यताओं पर उनके ग्यान का सम्मान करते थे zi को इसका समाधान भारत के गौरव शाली अतीत में मिला तमिर्नाड के चोया सामराज में जो भारत के प्राचीनतम और धीर्ग काल तक चलने वाले सामराज्यों में से एक था एक चोया समराट से दूसरे समराट को सत्ता का हस्तांतरन नीती परायनता के प्रतीक अर्थात सेंगोल सौब कर किया जाता था भगवान शिव के आशिरवाद का आवाहन करते हुए उस समय के महन्त द्वारा सेंगोल को आशिश प्राप्त होता था क्योंकि चोड़ा शिव के प्रबल भक्त थे, उनके द्वारा स्तापित हजारों वर्ष पुराने मंदिरों में आज भी पूजा की जाती है राजा जी ने इसी परंपरा और समारों के आयोजिन की सला दी, जिसे नहरुजी ने स्विकार किया राजा जी ने बिना समय गवाए इस समारों के लिए प्रमुख धार्मिक मठ या आश्रम तिर्वा वर्दुरै आदिनम से संपर्ग किया जिसे पाँच सदियों पहले स्तापित किया गया था और ये तब से चोड़ा भूमी के केंदर में स्तित है और आज तक कारियरत है तदकालिन मट प्रमुख बीस्वे गुरू महासनिदानम श्रील श्री अंबलवाना देशिक स्वामी ने अपनी अस्वस्तता के बाद भी इस कार्य को स्वीकार किया उन्होंने सेंगोल बनाने का दाईत्व मदरास के प्रसिद्ध स्वर्नकार वुमडी बंगारु को स्वाम सेंगोल के शीर्ष पर नंदी विराजमान थे जो की शक्ती, सत्य और न्याय के प्रतीक है सेंगोल बनाने के समय को याद करते हुए 96 वर्षिय श्री वुमडी एतरा जुलू कहते हैं आदिनम किसी की सिफारिश पर हमारे पास सेंगोल का निर्मान का न्योता लेकर आये थे उन्होंने हमें इसके चित्र दिखाए यह एक गोल लंबा कार वस्तु थी इसे बिलकुल वैसे ही बनाना था यह एक महत्व पुल्ण स्थान पर जा रहा था इसलिए उच्च गुनवत्ता आवश्यक्ती हमें इसके निर्मान का आधेश मिला यह चांदी से बना था जिस पर सोने की परत थी आधिनम के सानीध्य में इस निर्मान से जुड़कर मैं बहुत ही प्रसंड था च्वतंत्रता सब के लिए गौलोवशाली शन था पर आधिनम द्वारा हमें सेंगोल निर्मान का दाईत्व सौंपने से उस शन का महत्व बढ़ गया था परम पावन मट प्रमुकने उपप्रमुक श्रील श्री कुमारस्वामी तंबिरान आधिनम के ओदुवार विशेश गायक मानिक्यम और नादस्वर विद्वान टी एन राजरत्नम पिल्ले को आयोजन संपन्न कराने का दाईत्व सौंपा ये दल एक विशेश विमान से धिल्ली पहुचा 14 अगस्थ 1947 की रात्रिको श्रील श्री कुमारस्वामी तंबिरान ने रीत इनुसार सेंगोल को लॉड माउंट बैटन को सुपुर्द किया और लॉड माउंट बैटन से उसे पुनह स्विकार किया तक पश्चात सेंगोल पर बवित्र जल चिड़का गया शोबा यात्रा के रूप में इसे पंडिक जवाहरलाल नेहरू के पास ले जाया गया इस अफसर पर ओदुवार ने तमिर संत तिरिज्ञान संबंदर द्वारा रचित कोलर पदिगम से श्लोकों का पठन किया महंत ने नेहरूची को पीतांबर पहनाते हुए उन्हें रीतिनुसार सिंगोल सौपा अडियार गल्वानिल अरसालवार आनाई नमदे अर्थाद ये हमारा आधेश है कि ईश्वर के अन्युयाई राजा स्वर्ग के समान शासन करेंगे इस वाक्य से श्लोक का समापन हुआ इस प्रकार एक हजार वर्ष पूर्व की सब्यतागत प्रथा के अनुसार दक्षिन और उत्तर के असाधारन एकी करन द्वारा राष्ट्र को एक सूत्र में पिलोते हुए शासन का हस्तांतरन हुआ तद पश्चाथ नेरुजी ने श्री राजेंद्र प्रसाद सहीत कई नेताओं की उपस्तिती में सेंगोल को स्वीकार किया आगे चलकर श्री राजेंद्र प्रसाद भारत के प्रथम राष्ट्र पती बने इस एतिहासिग घटना का उलेक वो प्रकाशन राष्ट्रिय और अंतर राष्ट्रिय मीडिया में किया गया 25 अगस्ट 1947 की टाइम पत्रिका ने भी इसे प्रकाशित किया हस्तांतरन की प्रक्रिय के पश्चाद पंडित जवाहरलाग नहरू ने 14 अगस्ट 1947 की मद्य राथ्री को अपना विश्व विख्याद भाष्ण राष्ट्र के नाम संबोधित किया 117 मिड़कर के नाम संबोधित किया भाष्ण राष्ण राष्ण